तो इस वीडियो में हम लोग Atomic Collision के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, एनर्जी ट्रांसफर करने का जो दो मेथड है, एक मेथड है वेव। वेव के द्वारा, फोटोन्स के द्वारा आप एनर्जी ट्रांसफर कर सकते हैं। दूसरा एनर्जी ट्रांसफर करने का मेथड है कॉलिजन, ठीक है ना, कॉलिजन, ठीक है। वेव में क्या होता है कि फोटोन्स जाके किसी एटम से टकराता है, और जैसे मान लेते हैं कि हाइड्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम से जाके टकराया, उसके, अ, इलेक्ट्रॉन जो थे ग्राउंड स्टेट में था, और ग्राउंड स्टेट में था, सपोज that उसको एनर्जी प्रोवाइड किया वो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट से जंप करके फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चले जाएंगे, ये आप समझ रहे हैं। यदि वो प्रोवाइड कर देता है 12.1, 12.09 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ओके, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो फर्स्ट ऑर्बिट से जंप कर, ग्राउंड स्टेट से जंप करके, अ, थर्ड ऑर्बिट में चले जाएगा, ये भी आप समझ रहे हैं। तो आप ये पॉइंट समझ रहे हैं कि वेव के द्वारा एनर्जी को कैसे ट्रांसफर किया जाता है, किसी एटम को कैसे प्रोवाइड किया जाता है, यह हम लोग जान चुके हैं, ठीक है। आज हम लोग किसी पार्टिकल के द्वारा किसी एटम को एनर्जी प्रोवाइड कैसे किया जाएगा ये सीखने वाले हैं। लेकिन एक पॉइंट थोड़ा सा मैं आपके दिमाग को, अ, एक जगह पे ले जाना चाहूँगा कि आप जरा सोचिए, क्या फोटॉन्स को आप पार्टिकल एज्यूम नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं ना। फोटॉन्स को भी एक मासलेस पार्टिकल एज्यूम किया जाता है, एक ऐसा पार्टिकल एज्यूम किया जाता है जिसका रेस्ट मास जीरो होगा, माना जाता है। तो क्या कॉलिजन में पढ़ नहीं पढ़ सकते हैं? कॉलिजन में भी पढ़ सकते हैं भाई। वेव कहने के लिए कह दिया जाता है, एक अलग से टॉपिक बना दिया जाता है, लेकिन उस फोटॉन्स वाले टर्म को भी हम लोग कॉलिजन में पढ़ सकते हैं, ठीक है। कैसे पढ़ सकते हैं, उसका अप्रोच क्या चेंज होगा या नहीं होगा? नहीं होगा चेंज। जब मैं बोल रहा हूँ कॉलिजन में भी पढ़ सकते हैं तो चेंज नहीं होने वाला होगा, तभी मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो वो कैसे नहीं होगा वो भी मैं आपको डिस्कस करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, और यदि मान लीजिए कम टाइम में आपको एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट सीखने को मिल जाता है, और एक ऐसा कॉन्सेप्ट जिससे, जिस पे पूछे जाने वाला क्वेश्चन आसान है, आसान क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये बहुत फायदे का है। तो ये पूरा वीडियो आप देखिएगा और अपने फ्रेंड से शेयर कीजिएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, समझिएगा। और col-, Atomic Collision को ब-, बताने का जो मेरा एक अप्रोच है, एक थोड़ा डिफरेंट अप्रोच है जो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप Atomic Collision से पहले आपको कॉलिजन के बारे में थोड़ा सा ज्ञान होना जरूरी है। तो मैं आपको एक छोटा सा नॉलेज प्रोवाइड कर देता हूँ कॉलिजन के बारे में। जैसे मान लीजिए ये m1 particle है, ये u1 speed से जा रहा था, ये m2 particle है जो u2 speed से जा रहा था। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो होगा इस सिस्टम का, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो होगा इस सिस्टम का, वो होगा half m one u one square plus half m two u two square. मान लेते हैं ये दोनों टकरा गया, टकराया और मैक्सिमम हीट लॉस हुआ है, इस कॉलिजन में मैक्सिमम हीट लॉस हुआ है। इसका मतलब है कि ये दोनों टकराने के बाद कुछ सेम वेलोसिटी से जा रहा होगा, सेम वेलोसिटी से जा रहा होगा। तो अब जो इसका काइनेटिक एनर्जी फाइनल होगा that will be equals to half m one plus m two into v square. Atomic collision है लेकिन है तो कॉलिजन ही, तो निश्चित तौर पे यहाँ पे लीनियर मोमेंटम भी कंजर्व होगा। तो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन से m one u one plus m two u two that will be equals to m1 plus m2 into v. So you can say that final kinetic energy is equals to final kinetic energy यहाँ पे कितना हो जाएगा, m1 u1 plus m2 u2 का whole square by m1 plus m2, ये हो जाएगा कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर जो लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी हुआ हो, लॉस का, लॉस का मतलब क्या होता है, लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी जो होगा यहाँ पर that will be equals to initial kinetic energy minus final kinetic energy, ये होगा। लॉस इन काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, initial kinetic energy minus final kinetic energy. और ये जो लॉस होगा ये कितने के बराबर होगा, आप, आप इनिशियल काइनेटिक एनर्जी में से फाइनल काइनेटिक एनर्जी को सब्ट्रैक्ट करके देखिएगा, जो मैं इक्वेशन लिख रहा हूं वही आएगा, half m one m two by m one plus m two, that is called, uh, reduce mass, into relative velocity का square u one minus u two का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको यदि हम छोटे से इक्वेशन में लिखने की कोशिश करें तो ये हो जाएगा half mu into u relative का स्क्वायर। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is called loss, loss in kinetic energy during collision. And, uh, अब हम लोग इस कॉन्सेप्ट का यूज करने वाले हैं एटॉमिक कॉलिजन के केस में। तो देख लेते हैं एटॉमिक कॉलिजन के केस में इसका यूज कैसे किया जाएगा, एटॉमिक कॉलिजन के कॉन्सेप्ट को कैसे सीखा जा सकता है। तो ये लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी है। मान लेते हैं कि ये दोनों एटम होगा या इसमें से कोई एटम होगा, यदि लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू इतना हो जाए कि उस एटम का इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट से किसी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जंप करके चला जाए, ठीक है, यदि ये काइनेटिक एनर्जी का में जो लॉस है वो इतना ज़्यादा होगा कि इलेक्ट्रॉन जंप कर सकता है, जैसे हाइड्रोजन के फर्स्ट ऑर्बिट से सेकेंड ऑर्बिट में जंप करने के लिए 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की रिक्वायरमेंट होती है, तो यदि वो रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहा है, यदि वो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, तो ये जो कॉलिजन होगा ये inelastic, perfectly inelastic collision कहलाएगा, ठीक है ना। तो ये सब पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। ये तो कॉलिजन का कुछ कॉन्सेप्ट हो गया। इस टर्म को आप थोड़े कुछ देर के लिए मेमोराइज कीजिए, क्योंकि अब हम लोग एटम के बारे में थोड़ा सा, थोड़ा सा ज्ञान ले लेते हैं, क्योंकि एटॉमिक कॉलिजन में जब एटम के कॉलिजन की बात की जा रही है, इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने की बात की जा रही है, तो इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने के लिए कितना एनर्जी प्रोवाइड करना होता है, इसकी भी बात करनी जरूरी है यहाँ पे। तो देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग और समझिए, जैसे कोई एटम है, हाइड्रोजन एटम की बात करते हैं। हाइड्रोजन एटम का ये फर्स्ट ऑर्बिट में, ये सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी लेवल है, ये थर्ड ऑर्बिट का, ये फोर्थ ऑर्बिट का, और इसी तरीके से ये इनफाइनाइट में एनर्जी जीरो हो जाता है, है ना। फर्स्ट ऑर्बिट का एनर्जी कितना होता है भाई? Minus thirteen point six electron volt. Second orbit का एनर्जी कितना होता है, यदि ये ई वन हो गया, ई टू हो गया, कितना होता है भाई? Minus three point four electron volt, सही है। थर्ड ऑर्बिट का कितना होता है? Minus one point five one electron volt. Fourth orbit का कितना होता है? Minus zero point eight six electron volt. ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए, इसको मेमोराइज रखिए आप, ठीक है। ये मेमोराइज रहना बहुत जरूरी है। यदि आप एटॉमिक फिजिक्स पढ़ रहे हैं और यदि ये मेमोराइज नहीं है, इसका मतलब है कि 50% चांस है कि आपसे एटॉमिक स्ट्रक्चर का क्वेश्चन नहीं बनेगा यदि इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आया तो, है ना। तो ये एनर्जी का कुछ पॉइंट्स हैं जो मेमोराइज करने के लिए जरूरी है, तो ये वो कुछ पॉइंट है। हाँ, ये अलग बात है कि आप जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनाइएगा तो आपको याद हो जाएगा, ये और भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन समझिए यहाँ पे E one, E two, E three, E four, ये चार एनर्जी लेवल की बात हो गई, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को जब जंप करना, मान लेते इलेक्ट्रॉन है फर्स्ट ऑर्बिट में, ग्राउंड स्टेट में ही जनरली इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो फर्स्ट ऑर्बिट से यदि सेकेंड ऑर्बिट में जाना है तो इसको कितना एनर्जी का रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे करेंगे E2, निश्चित तौर पे E2 का जो एनर्जी है ये ज्यादा है, E1 का एनर्जी कम है, निगेटिव है ना, निगेटिव में ज्यादा मतलब कम होता है, है ना। तो ये E1 कम है, E2 ज्यादा है। E2 कितना ज्यादा है, तो E2 minus E1 से पता चलेगा 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ज्यादा है। It means यदि इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में है और इसको यदि आपको फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में भेजना है या सेकेंड ऑर्बिट में भेजना है तो इलेक्ट्रॉन को कितना एनर्जी प्रोवाइड करना होगा, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी प्रोवाइड करना होगा। यदि मान लीजिए ग्राउंड स्टेट के इलेक्ट्रॉन को थर्ड ऑर्बिट में भेजना है, थर्ड ऑर्बिट में भेजना है, तो कितना एनर्जी प्रोवाइड करना होगा? 12.09 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी प्रोवाइड करना होगा, तब वो ग्राउंड स्टेट से सेकेंड एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा। यदि इसको थर्ड एक्साइटेड स्टेट में भेजना है तो कितना एनर्जी प्रोवाइड करना होगा? तब इसको प्रोवाइड करना होगा 12.74 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आप ये भी मेमोराइज रख सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि E two minus E one, delta E one का वैल्यू हो गया, डेल्टा ई वन का वैल्यू हो गया कितने के बराबर? 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। मतलब ये that is the, uh, this is the minimum energy required to excite an electron which is stay initially in ground state. Okay, so you can say that, uh, if electron jump from ground state to second excited state, then minimum amount of energy required, that will be equals to 12.9 electron volt E3 minus E1, 12.09 electron volt. Okay, अब देखिए, मान लेते ग्राउंड स्टेट से ये चला जाता है, अ, फोर्थ ऑर्बिट में, तो फोर्थ ऑर्बिट में कितने इने-, कितना एनर्जी का रिक्वायरमेंट होगा? डेल्टा ई थ्री का वैल्यू कितने के बराबर होगा? 12.74, मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, E four minus E one कर रहे हैं, है ना। तो ये हो जाएगा 12.74 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, हो गया। तो कुछ इतना एनर्जी का रिक्वायरमेंट होगा। अब इस कॉन्सेप्ट का और पिछले कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी पॉइंट देख लेते हैं। अब एटॉमिक कॉलिजन के मेन कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, क्योंकि हम लोग पार्ट ए पार्ट बी दोनों सीख चुके हैं, दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीख चुके हैं। इन दोनों कॉन्सेप्ट का यूज करके अब किसी क्वेश्चन को कैसे बनाया जाएगा देखिएगा। सबसे पहली बात, जैसे मान लीजिए एक न्यूट्रॉन है, ये एक न्यूट्रॉन है और ये एक हाइड्रोजन एटम है। ओके, ये एक हाइड्रोजन एटम है और ये एक न्यूट्रॉन है। अब ये जो न्यूट्रॉन है इसका मास एम है, हाइड्रोजन मास, हाइड्रोजन का भी मास न्यूट्रॉन के ही मास के लगभग बराबर होते हैं, है ना। तो न्यूट्रॉन का मास एम है, हाइड्रोजन का मास एम है। ये रेस्ट में है, ये किसमें है? रेस्ट में है। ओके, तो अब यहां से पूछा जा रहा है कि find the minimum kinetic energy of neutron required for perfectly inelastic collision, है ना।
inelastic collision, ठीक है, परफेक्टली इनइलास्टिक कॉलिजन के लिए कितना minimum kinetic energy of neutron की जरूरत पड़ेगी? तो दोनों का मास सेम होता है, तो यहाँ पर रिड्यूस मास का वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगा बताइए? रिड्यूस मास का वैल्यू हो जाएगा m into m by m plus m, m by two के बराबर, ठीक है। तो kinetic energy, loss in kinetic energy कितने के बराबर हो जाएगा? Loss in kinetic energy delta K E half mu into, इसका स्पीड u मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं? U मान लेते हैं इसका स्पीड, तो half mu into U square, यही लॉस इन काइनेटिक एनर्जी होगा। तो ये होगा half m by two into U square, तो half, half m U square. M U square क्या था भाई? काइनेटिक एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन था, that is equal to kinetic energy of neutron by two. Okay, तो ये लॉस इन काइनेटिक एनर्जी है। और minimum kinetic energy of neutron का रिक्वायरमेंट है परफेक्टली इनइलास्टिक कॉलिजन करने के लिए। और minimum kinetic energy, minimum energy क्या चाहिए हाइड्रोजन के फर्स्ट ग्राउंड स्टेट से इलेक्ट्रॉन को फर्स्ट ऑर्बिट में जाने में? 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट चाहिए, ठीक है। तो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यदि चाहिए, it means that loss in kinetic energy will be equals to 10.2 electron volt होगा ना, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा ये, तभी तो पॉसिबिलिटी है कि हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन जो ग्राउंड स्टेट में था वो जंप करके फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन कितना रिक्वायर्ड हो गया भाई? 20.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो गया ना, अच्छे समझ में आ गया होगा। अब एक और बात करते हैं हम लोग, ऐसा समझिए, अब इसी क्वेश्चन में कहा जाए कि न्यूट्रॉन का क्या काइनेटिक एनर्जी होना चाहिए कि ये जो हाइड्रोजन है ये आयोनाइज हो जाए, ये हाइड्रोजन क्या हो जाए, आयोनाइज हो जाए। तो what is the energy, minimum energy required to ionize an hydrogen atom? Okay, तो that amount of energy is equals to 13.6 electron volt. 13.6 electron volt means loss in kinetic energy must be equals to 13.6 electron volt. It means if you equate this value to this value, then 13.6 equal to kinetic energy of neutron by 2. It means kinetic energy of neutron will be equals to 27.2 electron volt. मतलब यदि न्यूट्रॉन का ये काइनेटिक एनर्जी होगा 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा, तो ये पॉसिबिलिटी है कि वो हाइड्रोजन को आयोनाइज करा देगा, है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम लोगों को जानना था। एक और बात, एक और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं। अच्छा, एक पॉइंट समझिए, बहुत लोग कहते हैं कि फोटोन्स टकरा रहा है तो उसको एटॉमिक कॉलिजन में नहीं पढ़ सकते हैं, उसके लिए अलग से बोलते हैं कि ये वेव है, वेव जाके टकराता है, एस सी बाई लैम्डा। मैं जरा आपको एक, अ, कुछ ही देर में आपको ये सिखा देता हूं कि ये भी एक एटॉमिक कॉलिजन का ही पार्ट है, कैसे है देख लीजिए जरा, देख लीजिएगा। उस कॉन्सेप्ट का भी यूज यहां पे किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। देखिए जब फोटोन टकरा रहा है, जब फोटोन टकरा रहा है तो फोटोन का मास क्या होता है? जीरो, है ना। तो जीरो और चलता हुआ फोटोन मतलब नेग्लिजिबल मास का होगा, ठीक है, नेग्लिजिबल मास का होगा। तो इस केस में रिड्यूस मास का जो वैल्यू है m into mass of photon into mass of atom by mass of photon plus mass of atom, ठीक है। तो मास ऑफ फोटोन, अब ये मास फोटोन जो है एटम पे टकरा रहा है जिसका कि मास एम ए था, ओके। तो mass of photon plus M A को क्या लिख सकते हैं? एम ए। फोटोन का मास नेग्लिजिबल है as compare to the mass of atom. So you can say that M P into M A that is equal to M A. तो एम ए एम ए कट गया, दैट इज इक्वल टू, यहां पे आप देख सकते हैं कि ये जो है ये फोटोन का मास हो गया, फोटोन का मास हो गया। तो जो लॉस इन काइनेटिक एनर्जी था, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी था, थोड़ा समझिए इस पॉइंट को, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी था वो कितने के बराबर था? Half mu into U square के बराबर था, था ना, half mu into U square के बराबर था, ठीक है। और म्यू का वैल्यू हो गया एम पी के बराबर, तो M P into U square, and this is the kinetic energy of photon, this is the kinetic energy of photon. वैसे टोटल एनर्जी ऑफ फोटोन को एम सी स्क्वायर लिखा जाता है, लेकिन चूंकि हम पार्टिकल की तरह यूज कर रहे हैं ना, हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, पार्टिकल की तरह यूज कर रहे हैं, इस कारण से ऐसा लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे क्या हो गया, काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटोन हो गया। तो आप समझ सकते हैं कि loss of kinetic energy equals to kinetic energy of photon. मतलब जैसे ये कोई एटम है, ये कोई एटम है और इससे फोटोन जाके टकराया जिसका कि काइनेटिक एनर्जी के था, तो इस केस में लॉस इन काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, जितना काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटोन था, मतलब फोटोन अपना सारा का सारा एनर्जी गवा देगा, सारा का सारा एनर्जी फोटोन का लॉस हो जाएगा। इसीलिए कहा जाता है कि यदि, अ, एटम को आयोनाइज करना है तो आपको कितने एनर्जी का फोटोन देना होगा, minus thirteen point six electron volt का। यदि आप 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, यदि आप 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन एनर्जी प्रोवाइड करते हैं तो एक एटम को आप आयोनाइज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन वही न्यूट्रॉन से टकरा के हाइड्रोजन को यदि आयोनाइज करना है तो 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी प्रोवाइड करना होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको बता रहा हूं, लिख लीजिएगा, इस पॉइंट को नोट कर लीजिए। एटॉमिक कॉलिजन के क्वेश्चन को बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। लिखेगा, यदि If, if colliding object is of negligible mass then, then it lose all of its energy during collision. Okay, मतलब टकराने वाला यदि नेग्लिजिबल मास का है तो वो अपना सारा का सारा एनर्जी गवा देगा during collision. But if colliding particle is of same mass as it collide to the particle then it loss their half of its energy. यदि टकराने वाला पार्टिकल जिससे टक्कर खा रहा है, दो, यदि पार्टिकल का मास सेम है तो टकराने वाला जो पार्टिकल है वो अपना आधा एनर्जी गवा देगा। तो न्यूट्रॉन के केस में आप देख रहे थे कि वो अपना आधा एनर्जी, हाफ एनर्जी गवा दे रहा था ड्यूरिंग कॉलिजन, लेकिन जब फोटोन की बात हो रही थी तो वो अपना पूरा का पूरा एनर्जी गवा दे रहा था। ठीक है, तो इस तरीके से आप फोटोन के कॉन्सेप्ट को भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैंने आपको यहाँ पे बताने की कोशिश की है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, इस पे कुछ क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। पिछला वीडियो जो, आ, पिछला वीडियो जो अपलोड किया हुआ था पाथ फाइंडर का जो सॉल्यूशन अपलोडेड था मॉडर्न फिजिक्स का, उसमें देखिएगा, उसमें एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो Atomic Collision के कॉन्सेप्ट पे है, उस क्वेश्चन को बना लीजिएगा आप लोग। ठीक है, ये वीडियो, ये वीडियो पूरा देखने के बाद। ओके, तो एक दो क्वेश्चन मैं और ले लेता हूँ। ठीक है, तो ये जो एक दो क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ ये एस सी वी का क्वेश्चन है। एस सी वी का जैसे क्वेश्चन नंबर 33 मैं देख लेता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 33 एस सी वी के 33 नंबर क्वेश्चन में क्या है, a neutron having kinetic energy 12.5 electron volt. Neutron का न्यूट्रॉन है, ये न्यूट्रॉन है और जिसका कि काइनेटिक एनर्जी है 12.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसका काइनेटिक एनर्जी क्या है, 12.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये जाके टकरा रहा है collide with a hydrogen atom at rest, जाके टकरा रहा है एक हाइड्रोजन एटम से जो कि रेस्ट में है। Neglect the difference in mass between the neutron and the hydrogen atom and assume that neutron does not leave its line of motion. Find the possible kinetic energy of neutron after collision. तो दोनों का मास सेम है ना, दोनों का मास सेम होता है न्यूट्रॉन और हाइड्रोजन का। ठीक है, तो यहाँ पे ये अपना हाफ एनर्जी ही लॉस कर सकता है, गवा सकता है। तो 12.5 बाई 2 यदि करते हैं तो ये कितने के बराबर आएगा, ये अप्रॉक्सीमेट आएगा 6.25 के बराबर। मतलब हाइड्रोजन को 6.25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी मिल सकता है यदि इनइलास्टिक कॉलिजन होगा तो। लेकिन 6.25 से इसको कुछ होना जाना है ही नहीं। इसको मिनिमम एनर्जी कितना चाहिए, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट चाहिए। मिल कितना रहा है, 6.25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिल रहा है एनर्जी। इसका मतलब है कि ये इस एनर्जी को रिसीव नहीं करेगा, मतलब ये एनर्जी हीट के फॉर्म में या, अ, इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने के फॉर्म में रिलीज नहीं होगा। यदि ये रिलीज नहीं होगा तो निश्चित तौर पे यहाँ पर कोई काइनेटिक एनर्जी में लॉस पॉसिबल नहीं है।
इस केस में हीट लॉस की बात हम लोग नहीं करेंगे, चाहे तो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा या तो इलेक्ट्रॉन एक्साइट नहीं होगा। यदि इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है तो वहां पे काइनेटिक एनर्जी में लॉस होगा, अदरवाइज काइनेटिक एनर्जी में कोई लॉस नहीं होगा, कॉलिजन परफेक्टली इलास्टिक हो जाएगा। ये पॉइंट समझ लीजिए आप, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये रिक्वायर्ड एनर्जी से कम है तो यहाँ पर परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन होगा, और परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन का ये रूल होता है जब एम मास का पार्टिकल किसी रेस्ट पार्टिकल यदि किसी ऑब्जेक्ट से टकराता है जो कि रेस्ट में सेम मास से टकराता है तो क्या होता है, ये अपना मोमेंटम इसको ट्रांसफर कर देता है। तो अब हाइड्रोजन you speed से चल, चलने लगेगा और ये इसका काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगा, और हाइड्रोजन का काइनेटिक एनर्जी अब क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का काइनेटिक एनर्जी 12.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 33 था। इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है क्वेश्चन नंबर 34 ऑफ एससीबी। तो क्वेश्चन नंबर 34 में देखिए, क्वेश्चन नंबर 34 आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, इसको भी हम लोग सीख लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में कहा है, a hydrogen atom moving at a speed v collide with another hydrogen atom kept at rest. Find the minimum value of V for which one of the atom may get ionized. एक एटम आयोनाइज हो जाए, ठीक है। The mass of hydrogen atom 1.67। देखिए जैसे इस पॉइंट को समझिए, एक हाइड्रोजन एटम है जाके दूसरे हाइड्रोजन एटम से टकरा रहा है, तो दोनों का मास सेम हो गया भाई, तो ये अपना आधा एनर्जी लॉस कर पाएगा। मतलब लॉस इन काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाए, एक हाइड्रोजन आयोनाइज कर जाए। आयोनाइज करने के लिए इसको एनर्जी कितना चाहिए, 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी चाहिए। मतलब loss in kinetic energy will be equals to 13.6 electron volt. यदि आप 13.6 electron volt loss in kinetic energy लिखते हैं तो इसका काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, के ई बाई टू। इसका मतलब इस हाइड्रोजन का काइनेटिक एनर्जी कितना होना चाहिए था, 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होना चाहिए था। इस हाइड्रोजन का एनर्जी होना चाहिए था twelve, twenty seven point two electron volt, ठीक है। तब ये अपना, तब ये क्या होता, इस हाइड्रोजन को जिससे वो टकरा रहा है उसको आयोनाइज कर देता, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट पे ये बेस्ट क्वेश्चन था। अब यहाँ पे ये काइनेटिक एनर्जी अब यदि आप समझ गए तो half M V square equal to 27.2 electron volt करके आप इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट कर दीजिएगा 1.6 point six into ten to the power minus nineteen से मल्टीप्लाई करके। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।